जन्तावाई जिन्तावाई जिन्तावाई ज्याद है इनकी सरकार लाल टेन प्रदेश बना के रख दिया था इनोंने मत्रदेश को हमारे बच्चे रात को चीट परण ही पाते थे कितरे बहुत सिचाई तक नहीं हो पाती थी बिझदी थी कहां तो शिवराज ने आकर प्रदेश को रोशन कर दिया पूरे प्रदेश का जीवन अंदकार में धक्यल कर गय थे ये लोग तो माप करो महाराज हमारा नहता तो शिवराज विकास का साथ दे भाजपा को वोट दे याद है इनकी चरकार अरे जब होनहार बच्चे लोन और एडमिशन के लिए तरस रहे थे तब ये अपने बच्चों को पिदेश भेज कर इतरा रहे थे ये तो शिवराज था जिसने आकर इन मिधा भी बच्चों का हाथ था माण अब हमारी तरक्की देखी नहीं जाती इनसे माप करूं माराज हमारा नेता तो शिवराज विकास का साथ दे भाजपा को वोट दे याद है इनकी सरकार अरे गाड़ी चलाना तो दूर पैदल चलने लाइक रस्ते तक नहीं छोड़े थे इन्होंने वो तो जब शिवराज आया तब कहीं जाकर गली मोले और गाउं शेहरों में सड़कें दिखने लगी अरे उचे मेलों में रहने वालों तुम क्या जानो गरीब की तकलीब को माप करो माराज हमारा नेता तो शिवराज विकास का साथ दे भाजपा को वोट दे जरूर दीजेगा याद है इनकी सरकार ये लोग जब दिल्ली जाकर एक परिवार की सेवा में व्यस्त थे न तब शिवराज था जो केंदर सरकार से प्रतेश के लिए फंड ला रहा था अपने आकाओं की सेवा से फुर्सत मिलती तो ये देख पाते न हमारी और प्रतेश की जरूरतों को माप करो महाराजी हमारा नेता तो शिवराज विकास का साथ दे भाजपा को वोट दे याद है इनकी सरकार दस सालों में बूंद बूंद के लिए तरसा दिया था फसलों को खेत बंजर दिखने लगे थे दर्द तो हमारा सिफ शिवराज ने समझा किसान का बेटा है न गाउं गाउं में नहर और विजली ले आया वो अरे पानी खाद और यूरिया तक के लिए तरसा दिया था इन्होंने किसानों को माफ करो महाराज हमारा नेता तो शिवराज विकास का साथ दे मुखमंत्री शिवरा सिंग चोहान की पतनी साधना सिंग ने नसुरल्ला गंज में चुनावी कार्याले का शुभारम किया सबसे पहले साधना सिंग ने वजरंग कुटी पहुंच के हनुमान मंदिर में पूजार चना की उसके बाद वार्डो का दौरा किया चुनाव के चलते शिवरा सिंग चोहान की पतनी साधना सिंग ने नसुरल्ला गंज में चुनावी कार्याले का उद घाटन कर चुनावी दौरा शु किया साधना सिंग ने एक बार फिर बीजेपी के कारियों और शिवराज के कारेकाल की उपलब्धियां बताई और शिवराज सरकार को फिर से जिताने की अपील की साधना सिंग घर घर जाकर लोगों से मिल रही है और लोगों का भरोसा जीतने का प्रयास कर रही है बता दें कि शिवराज सिंग चोहान ने पिछले दिनों कहा था कि बुधनी में उनका प्रचार प्रसार बुधनी की जनता करेगी जिसके चलते शिवराज की पत्नी साधना सिंग ने बुधनी का मूर्चा समहला हुआ है हाला कि साधना सिंग को पिछले दिनों जनता की नाराजगी का भी सामना करना पड़ा नसुर लागन्य में बीजेपी कारे करताओं में साधना सिंग के चुनाव प्रचार को लेकर खासा उत्साहा देखने को मिला याद है इनकी सरकार जब ये दिल्ली में बैट कर गुल छर्रे उड़ा रहे थे ना तब एक शिवराज भाईया ही थे जो हमारी लाल्लियों की पढ़ाई लिखाई उनके शादी ब्या की फिकर मामा बन कर कर रहे थे आधी आबादी का दर्द समझ में नहीं आता था इने अरे मास करो महराज हमारा नेता तो शिवराज विकास का साथ दे भाजपा को वोट दे याद है इनकी सरकार ये वही लोग है जो गरीबों की टपकती छते देखकर अपना मुँ फेर लिया करते थे वो तो मोदी आया तब जाकर हमारे सर पर पक्की छते आए गरीबी हटाओ कहते कहते गरीबों कही हक खा गय थे ये लोग माप करो महाराजी हमारा नेता तो शिवराज विकास का साथ दे भाजपा को वोट दे याद है इनकी सरकार ये जब बुजुर्गों से पैर छुआ कर चोड़े हुए जा रहे थे ना तो हमारा शिवराज उन्ही बुजुर्गों को माबाप मान के तीरफी अत्रा करवा रहा थे आज वोट लेने की बारी आई तो बुजुर्गों को गले लगाने के ठोग कर रहे ये लो ए माप करो महाराज हमारा नेता तो शिवराज विकास का साथ दे भाजपा को वोट दे